भारत बदल रहा है और इस बदलते हुए भारत में कला, क्षेत्र, साहित्य क्षेत्र, एजुकेशन इन सब का बहुत बड़ा योगदान है इस बदलते हुए भारत की नई छब में होता क्या है कि साहित्य समाज का दरपन है समाज में क्या क्या हो रहा है देश में क्या क्या हो सकता है अब हमारे यहां के जो फिल्म कार है हमारे यहां के धनाड डिवार गए जो प्रोड्यूसर बनते हैं पैसा लगाके वह धीरे अब मीनिंगफुल फिल्मों में फिर से आ रहे हैं और यह समय बदल रहा है और इस बदलते हुए समय को मैं इसलिए बहुत-बहुत नमन कर और बधाई देता हूं ऐसे दिलबाज लोगों को जो मीनिंगफुल विशयों पर पैसे भी लगा रहे हैं और मन भी लगा रहे हैं क्योंकि कई बार क्या होता है सिरफ पैसा लगाते हैं लेकिन माइंड कहीं हो रहा है पैसा यहां लग रहा है तो अब दीरे-दीरे बदल रही है चबी और सोच बदल रही है लोगों की जो काम हो रहा है अब हमारे यहां की फिल्मे कम से कम ऑसकर में नॉमिनिट्शन तक तो चाती हैं बेशक टॉप में ना आती हो पहले तो वह भी नहीं होता था तो दीरे-दीरे बात बदल रही है और मैं ऐसे वाले फिल्मेकर्स को ऐसे वाले प्रोड्यूसर्स को ऐसे वाले डिरेक्टर्स को ऐसे वाले प्यारे एक्टर्स को बधाई भी देता हूं शुब कामनाई भी देता हूं आप लोगों से भी यह विनम्र प्रार्थना है कि थेटर में चैसे ही लगे देखना जरूरी फिल्म कंप्यूटर पे नहीं द परमात्मा का रूप है पब्लिक राम होती है यदि आपको पब्लिक के चहेते हो गए तो समझ लिए दाता के आप चहेते हो गए आपके काम को यदि पब्लिक निस्वीकार लिया तो समझ लिए सारा काम निस्तारा हो गया अगर पब्लिक ने आपको धुतकार दिया तो आप च संगीत का तो बहुत बड़ा योगदान हो ही रहा है मीनिंगफुल संगीत अगर ना होता तो भारत के संगीत को थोड़ी भी पहचान ना मिलती हमारे भारत ने पाइदा कि है पंडिती पंडित कुमार गंधर पंडित हिर्दैनात मंगेशकर मुहमम्मद रफी आज उनकी बलके जनम दिवस है सबसे पहले तो आब सबकी ओर से इस प्रत्वी को महम मध के साहब जल्म दिन मुबारत माँए ठीक है आज यह ही का बहुत सारी चीजें हो रही हैं लेकिन और बहुत सारी चीजें होने की जरूरत है और वो हैं कुछ ऐसे मुद्दे जिन पर हम सब का खास दिहान जाना चाहिए और अधुकेशन और जो बेसिक इंफ्रस्ट्रक्ट्टर हैं उनकी तरफ यदि बातें बढ़ेंगी तो चीजें और अवस्था और व्यवस्था सुधरेंगी आपको प्रेली फिल्म को बनाने में अभिशे क्या है वसल में इस फिल्म का क्या दिखाना चाहिए इस फिल्म के मांग है एक चोटा सा बच्चा उसके लिए फार्मर उसके लिए वह भगवान है उसका बाप जो है और उसकी टेंशन यही लगी रहती है कि मेरे बाप को कुछ ना हो जाए तो उस एक बच्चे के पॉइंट अफ्यू से पूरी फिल्म को हमने तर्शारे एक्टर हैं जिन्होंने पीस बालक का रोल किया है हालांकि मेरे हाइट पे आ गए हैं अब लेकिन पिर भी अच्छी बात है और इन्होंने बहुत प्यारा एक्ट किया है और सारे एक्टर्स ने डिरेक्टर ने बहुत प्यारा काम किया है आप सबसे अनुग रहा है प्रार्थना है कि जब गहरे काम हों क्योंकि गहरे कामों में ढूंड उजड़े हुए लोगों में वफाके मोती ये खजाने तुझे मुम्किन है खराबों में मिलें गहरे कामों में जादा ग्लैमर नहीं होता जादा उसमें पैसे नहीं होते देढ़ादर चमा चमनी होती वहां पर तो चमक कम होती है और यह भारत ऐसे ही लोगों से बना ऐसी चीजों से बना है तो किर्पया आप ऐसे चीजों को ऐसे काम को ऐसी फिल्मों को थोड़ा देखिए ध्यान से जाकर है जी सिनेमा एक्चुली देखिए जहां पर कमर्शिलाइजेशन है जहां कम्यूं कंज्यूमरिजम है जहां पर मार्केटी बाजारी करण है वह तो बड़ा भयानक राक्षस का नाम है जैसे ही आप गहरा समान लेके चलेंगे लाल पड़ा बाजार में रहा धूल लपटा और नुग्रेट होकर मारते सब्रोने लिया उठाए दलाली लालन की लालों की दलाली होती है लेकिन लाल जो हैं उनको खुदी नहीं पता होता हम लाल है क्या तो वह विचारे कई बार पीले हुए पड़े रहते हैं इसलिए कई बार गहरी फिल्मों को थियेटर नहीं मिलते त जादा से जादा अच्छी चीजों का जिक्र हो अच्छे लोगों का जिक्र हो ताकि जो हो रहा है अनर्थ वह हो जाए समर्थ और अच्छी ने फिल्मों को क्रेजा जी ने मुख्य प्रड्यूस किया पैसे लगाए हैं अब बहुत मेहनत से कमाएं फिर लगाएं हैं अब जरह थोड़ा इसके जो हमारे कास्टिंग दूर्ट विच्छी ने बोला शुकरिया करता हूं कि यह बच्छा हमें बिली और यह बच्छा मेरे प कर रहे थे तो सेम इस बच्छे की वहां से प्रड़ा पतला था और यह हमारे पास आके स्लेक्ट हो और इसकी मम्में बोलती हमें वहां से रिजेक्ट कर दिया हैं कि मैं आपको रिजेक्शिं नहीं हूई आपकी selection हुई है, क्योंकि आप इस film के लिए बने थे, आप इस serial के लिए नहीं बने थे असली में साधर भैया हम बताना चाहते हैं हमारे प्यारे मीडिया को दुनिया में जब भी rejection होती है, तो समझ लीजिये ने कहीं न कहीं आपकी selection होती है अलлаH का निजाम बड़ा निराला है जी, मेरे दाता के बड़े अलग तरीके होते हैं ऐसा होता है, लगता है आपको ऐसा है कि सब कुछ उजड़ गया, लेकिन असली में तब बसता है, सब कुछ सब कुछ अंकुरित होता है तो इसलिए हारिये ना हिमत बिसारिये ना राम देखिये जी I am a man with no और हम नदी की तरह जीते कि अबर्श है ऐसा कभी कुछ होता नहीं कि फर्स चनवरी को बता लगा जी फूली फूल खिल गए हो सब जगार काटे भी है तो जैसे संसार रोज चलता ऐसा ही चलता है तो माइंड की उपज है उन्होंने किसी माइंड ने फिक्स किया वह एक हफते को हफता बना दो तीज द लेकिन दिलबाजों ने दिल बनाया है तो सर्फ दो लाइन वोगे है वैसे मैं दो लाइन गाता नहीं हूँ सोसव से कभ कभी गाई नहीं है मैं आपको इक बताता हूँ इस फिल्म के लिए भी यदि परमात्मान ने और थोड़ा कराई कुपरेजाजी से तो इसके लिए भी अच्छा गाना बनेगा इस फिल्म के लिए और बेटे की तरफ से बाप के लिए बनेगा ये आप संदेशा दीजिए इसका मैं आज आपको इस एक टाइग लाइन देता हूँ कि टाइगर तो जिंदा है और किसान मर रहे हैं यह है हमारे देश की हालोग चांद तो फिल्म को जिंदा रखो आग मेरे दाता है मेरे देश्वासी हूँ आग मेरे प्यारे लोग को तो ताइगर आपने देखें ना ताइगर के बारे में क्या कहने चाहिए? यह अभी नहीं देखें, अभी हम बहुत बहुत ट्राइवल कर रहे हैं सग्मान को हमारे इक्तम हिर्दे का इससा है आप जानते हैं, वो तो चहेता ऐसा, दिलबाज इंसान पहला एक एक्टर मैंने ऐसा देखा, जो इतना दिलबाज है साहिब हजार लोगों में भी ध्यान जरूर देता हूँ ऐसे हैं कभी ऐसा नहीं कि ऐसा चला गया, अचानक पता ही नहीं चला कौन था बाजूब इंसान की तरह रहता है, वरना जादातर सा मशीन की तरह रहता है जादातर जनम दिन के जाईडर आज़ा है कभ है? अरे बहुत बहुत आपको तो मैं पहले तो उनके जनम दिन पर एक उनके लिए उनकी फिलिम का गाता हूँ यारभाद देखो ये जान अरे जान जान दिल बरपे हो ना दिल बरपे हो ना कोई असर ओ यारभाद ये उनी की फिल्म का है सलाम इश्कता और दूसरे ये दुनिया उट पटांगा कित हत तकित नांगा रहत कुकडी देंबी बांगा ये जगते फटे आई चकडे चकडे वे रादन और अलिश्कता आई ज़्ली शादी होगी है उनके लिए उनके लिए शुप्तामना इए जिन जिन की भी शादी होई है इस दुनिया में सबको शुतामना है और उनकी सबकी हो जाये वह ठीक से क्यूंकि हो सब की चाती है निभाना थोड़ा होता है कई बार क्यूंकि बाद में दो-चार साल बाद बस वो कोर्टों के चक्कर नकटें यही प्रासना है सब अच्छे से निभालें क्यूंकि लाई तोड निभाई रे जबोड़ी तेरे नाम की ऐसा दुनिया में बहुत कम हो कि रिष्टों को आप निभालें बना सब रहे आएं निभाख हम रहें तो जरा यह वाली दुआएं जाता हैं दीजे और अभी जो बाहु बली का चारों और जिक्र चल रहा है आप लोगों को चल चलते वो दे जिता हूं तराधरेंग्रनंदिनी विलासबंदु बंदु रस्पुरत्थु गंतसंतति प्रमोदमानमानसे प्रिपाकताक्षदोरणी निरुद्धदु धुद्धरापदी वचित्ति गंबरे मनों नोडमी दुवस्तुरियां